नमशकार, हंगरी की राजधानी बुटापेस्ट में 19 सगस्ट से लेखर 27 सगस्ट के बीच में वर्ल्ड एथलेटिक्स चेंपेंशिप का एउजन किया जा रहा है और भारत का 28 सदस्य दल इसमें जो है वो पाटिस्पेट करेगा अगर हम पुरुषों की बात करें तो 800 मीटर में क्रिशिन कुमार, 1500 मीटर में अजेश रोज, 400 मीटर हरडल में संतोष कुमार, 3000 मीटर स्टिपल चेस में अविनास साबले, 35 किलो मेटर वॉक में राम भाबू, 20 किलो मेटर वॉक में अकाष्ट दीप सिंग, विकास सिंग और इसके लाबा भारत की 4,400 मीटर रिले टीम, पुरुषों की नीरत चोपडा, जेवलिन थ्रो में, 37 डीपी मन्नू और किशोर जेना भी जेवलिन थ्रो में पाटिसिपेट करेंगे पिछले एथलेटिक्स चेंपियंशिप हुई थी, 2022 उसमें नीरत चोपडा ने एक मातर पदक, सिल्वर मैडल जो है, इसमें जीता था भारत ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चेंपियंशिप में आज तक सिर्फ दो ही पदक जीते हैं एक अजू बावी जॉर्ज ने 2003 में जीता है और दूसरा जो है वो नीरत चोपडा ने सिल्वर मैडल पिछले वर्ष जीता था जैवलिन थ्रो में इसके अलबा हाई जप में सरवेश अनिल कुसारे, लॉंग जप में मुर्ली श्री शंकर और जैस्मिन एल्डरीन, ट्रिपल जप में परवीन चित्रेल और अबदुल्ला अबुबकर और एडल हाउस पॉल इसके लबा अगर पांच महिलाओं की बात करें जो इसमें पाटिस्पेट कर रही हैं तो 100 मिटर हडल में जोती एराजी, 3000 मिटर स्टिपल जेस में पारुल चौधरी, 20 किलोमेटर वॉक में भावना जाड, इसके लबा लॉंग जप में शैली सिंग और जैवलिन त्रो में अनुरानी, तो ये 28 सदस्य दल जो है, वो 19 अगस्त से लेकर 27 अगस्त के बीच में होने वाली वर्ल्ट एथलेटिक्स चेंपेंशिप में पाटिसिपेट करेगा, धन्यवाद